श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, आज का ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। माघ और आषाढ़ मास में जो Navratri आती है वो गुप्त रूप से Navratri आती है, जिसमें हमें गुप्त रूप से साधना करनी चाहिए। गुप्त Navratri से स्पष्ट होता है कि माता दुर्गा की गुप्त तरीके से आपको पूजा अर्चना करनी चाहिए। देखिए, वैसे तो खासकर तांत्रिक और अघोरी जो होते हैं उनके लिए गुप्त Navratri का महत्व बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि गुप्त रूप से वो साधना करते हैं और अपनी साधना को सिद्ध करते हैं।
Navratri के किसी भी दिन, किसी भी एक दिन आपको ये अचूक उपाय करना है मात्र लौंग से, जो आपके जीवन की समस्त समस्याओं को दूर करेगा। यदि आपके जीवन में आर्थिक समस्या है तो उसे भी दूर करेगा। यदि आपके शरीर में किसी भी प्रकार का रोग है तो उसे भी दूर करेगा। माता रानी की दैविक शक्ति आपके जीवन में, आपके घर पर आने वाली है और आपको मात्र लौंग से बहुत ही अचूक उपाय करना है। देखिए, आज के इस वीडियो में हम आपको लौंग के पांच चमत्कारिक उपाय बताने वाले हैं, जो कि आपको Navratri की दिव्य रात्रि में ही करना है। बहुत ही आसान से उपाय हैं। यदि आप Navratri में घट स्थापना करते हैं तो भी ये उपाय कर सकते हैं, यदि घट स्थापना नहीं करते हैं तो भी आप ये उपाय कर सकते हैं। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके, समझ करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और भगवान शिव के यदि आप सच्चे भक्त हैं और अगर माता रानी के सच्चे भक्त हैं तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। देखिए, बहुत ही आसान सा उपाय है। देखिए, बहुत ही आसान सा उपाय है, मात्र लौंग के ये उपाय है। लौंग आपके जीवन के सारी समस्याओं को दूर कर देता है। देखिए, लौंग का उपयोग Navratri में अगर आप करते हैं तो इससे माता रानी प्रसन्न होती है। तो सबसे पहला उपाय, यदि आपके घर में दारिद्र्यता बहुत ज़्यादा है, आपके घर में आर्थिक संकट बहुत ज़्यादा रहता है, आपके घर में किसी भी प्रकार से स्थिर लक्ष्मी का वास नहीं होता है, यदि आप चाहते हैं कि देवी का आशीर्वाद आपके घर में बना रहे तो आपको क्या करना है, Navratri में किसी भी एक दिन, Navratri में किसी भी एक दिन या तो Navratri के नौ दिन भी आप ये उपाय कर सकते हैं। यदि ये, ये उपाय आप घर पर भी कर सकते हैं या तो ये उपाय आप किसी भी मंदिर में जा करके माता की आरती करते समय आप ये उपाय कर सकते हैं। क्या करेंगे, देखिए, हम Navratri में माता रानी की आरती करते हैं तो आरती में अंत में हम कपूर का उपयोग करते हैं। तो कपूर का उपयोग जब हम करते हैं ना, तब हमें दो लौंग के जोड़े आरती के समय हमें उन कपूर में डाल देना है। मात्र इतना सा उपाय करना है। इस उपाय को करने से आपके घर की दारिद्र्यता दूर होती है, आपके घर से आर्थिक संकट दूर होता है। मात्र दो लौंग के जोड़े लेना है और दो लौंग फूल वाले होने चाहिए, खंडित नहीं होने चाहिए। ये उपाय आप मंदिर में अगर जाकर के करते हैं तो सर्वोत्तम होता है। माता की आरती करें, अगर मंदिर में कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप ये उपाय आपके घर पर माता रानी के फोटो के सामने कर सकते हैं। देखिए, ये हो गया पहला उपाय।
देखिए, यदि आपके घर में बहुत ज़्यादा संकट है, बहुत ज़्यादा आपके घर में परेशानियां हैं, तो नवरात्रि के किसी भी एक दिन आपको हनुमान जी के मंदिर में जाकर के ये उपाय करना है। देखिए, नवरात्रि के यदि आप मंगलवार पर जाते हैं तो सर्वोत्तम होता है। अगर नवरात्रि के शनिवार के दिन जाते हैं तो और अच्छी बात है। यानी कि अगर नवरात्रि के मंगलवार और शनिवार के दिन जाते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा लाभ इस उपाय से होने वाला है। देखिए, बहुत आसान सा उपाय है। नवरात्रि में आप जब मंदिर जाएंगे, हनुमान जी के मंदिर जाना है और ऐसे हनुमान जी के मंदिर में जाना जहाँ पर हनुमान जी को चोला अर्पित होता हो, ठीक है। और ये उपाय आपको करना है रात्रि में। देखिए, आज के ये जो पांच लौंग के उपाय हैं, ये पांचों लौंग के उपाय आपको रात्रि में ही करना है। तो देखिए, आपको क्या करना है, हनुमान जी के मंदिर में जाना है और अब आप क्या करेंगे, एक चौमुखी दीपक आपको तैयार करना है। देखिए, आपको मंदिर क्या-क्या लेकर के जाना है। आपको एक माटी का दीपक लेना है जिसके अंदर आपको चौमुखी बाती लगाना है और दीपक के अंदर आपको सरसों का तेल डालना है। जब आप बाती लगाएंगे तो बाती आपको लंबी लगानी है, यानी कि चार बाती नहीं लगानी है। कैसी बाती लगानी है, एक दो बाती लेना है, दोनों लंबी बाती लेना है और आर पार वो बाती हो जाना चाहिए। देखो, वीडियो के अंदर बताने का प्रयास कर रहा हूँ। इस प्रकार से लंबी बाती, दो बाती लेना है जिसमें चार दीपक आपके जलेंगे, ठीक है। सरसों का तेल डालना है और अब आपको लेना है सात लौंग, सात लौंग साबुत फूल वाली लौंग लेना है और ये सातों लौंग को आपको दीपक के अंदर डाल देना है। दीपक के नीचे आप स्टील की प्लेट रख दें या तो दीपक के नीचे आपको लाल कपड़ा रखना है, ठीक है। कोरा दीपक आपको नहीं रखना है। देखिए, ये जो दीपक है आपको प्रज्वलित करना है हनुमान जी के सामने और हनुमान जी के सामने ही नवरात्रि की दिव्य रात्रि में आपको मात्र सात बार हनुमान चालीसा का पाठ करना है। देखो, क्रिया अगर आप ढंग से करते हैं तो ही ये लाभकारी होती है। ऐसा नहीं कि आप एक बार हनुमान चालीसा का पाठ कर लें और आपके जीवन के सारे संकट दूर हो जाएं। देखो, फायदा ज़रूर होगा, लेकिन अगर क्रिया क्रिया के हिसाब से करेंगे तो वो लाभकारी सिद्ध होती है। तो सात बार हनुमान चालीसा का पाठ आपको हनुमान जी के मंदिर में करना है और उसके बाद अंत में इसी दीपक से आपको आरती करनी है हनुमान जी की। बस इतना सा उपाय करना है। ये दीपक वहीं पर रख कर के आ जाएं और आपके जो और आपकी जो प्लेट है वो आप घर पर लेकर के आ जाएं। बहुत आसान सा उपाय है। इस उपाय को करने से आपके जीवन के, आपके घर के संकट, बाधा, कष्ट सब दूर होते हैं और आपके जीवन की आर्थिक समस्या भी इससे दूर होती है। तो बहुत ही आसान सा उपाय है। ये उपाय भी आप नवरात्रि के मंगलवार या शनिवार के दिन कर सकते हैं। देखिए, तीसरा उपाय, यदि आपके घर में बीमारी बहुत ज़्यादा है, आपके घर में बार-बार कोई ना कोई व्यक्ति बार-बार बीमार पड़ जाता है, कुछ ना कुछ घर में चलता ही रहता है, कभी कोई बीमार पड़ रहा है, कभी कोई बीमार पड़ रहा है, यानी कि आपके घर में बीमारी बहुत ज़्यादा है, आपके घर में रोग जो है बार-बार किसी ना किसी को नए-नए रोग उत्पन्न हो जाते हैं, तो आज का ये उपाय आपको ज़रूर करना चाहिए। नवरात्रि की दिव्य रात्रि में आपको बहुत आसान सा उपाय, ये उपाय आपको घर पर ही करना है, दिव्य रात्रि में करना है। मात्र एक दीपक आपको तैयार करना है। घी का दीपक भी तैयार कर सकते हैं, तेल का दीपक भी तैयार कर सकते हैं, ठीक है।
आपको एक लंबी बाती का उपयोग उसमें करना है दीपक के अंदर। अब आप क्या करेंगे, ये जो दीपक है, देखिए अब आपको क्या करना है, इस दीपक के अंदर आपको मात्र तीन लौंग डालनी है, तीन लौंग डालनी है और ये तीनों लौंग जो होगी वो साबुत होगी, फूल वाली लौंग होगी। और अब आपको ये जो दीपक है कहाँ पर जलाना है, देखो कहाँ पर रखना है आपको ये दीपक, आपको आपके घर में ऐसे स्थान पर रखना है जहाँ पर आपको जाना अच्छा नहीं लगता है, यानी कि घर का ऐसा नेगेटिव जो घर में ऐसा लगता है ना जहाँ से नकारात्मक ऊर्जा आती है, जहाँ पर आपको अच्छा नहीं लगता है कि इस जगह पर आप बैठ ही नहीं पाते हैं, उस रूम में उस कमरे में आप जा ही नहीं पाते हैं, वहाँ पर आपको अच्छा नहीं लगता है। तो ऐसे कमरे में जाना, ऐसी जगह पर जाना और वहाँ पर इस दीपक को आपको प्रगटाना है, उस दीपक को आपको जलाना है। आपके घर से सारी नकारात्मक शक्तियाँ दूर हो जाएगी। आपके घर में किसी भी प्रकार का रोग अगर आ रहा होगा तो वो रोग भी दूर हो जाएगा। ये उपाय आप नवरात्रि में किसी भी दिन, नौ दिनों में से जब भी आपकी इच्छा हो तब आप ये उपाय कर सकते हैं। मात्र तीन लौंग लेना है। देखिए ये उपाय बहुत ही चमत्कारिक है। देखो दीपक शांत हो जाने के बाद अब इस दीपक को आपको क्या करना है, आपको अगले दिन किसी भी पीपल के वृक्ष की जड़ में आपको रख करके आना है। मात्र इतना सा उपाय करना है, आपके जीवन के सारे संकट, सारे रोग दूर हो जाएंगे। तो बहुत ही आसान सा उपाय है। देखिए चौथा उपाय, यदि आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा बहुत ज़्यादा है, आपके घर में माता लक्ष्मी का स्थायी रूप से वास नहीं है, आपके घर में किसी ना किसी बात पर परेशानी उत्पन्न होती रहती है, आपके घर में ग्रह क्लेश बहुत ज़्यादा होता है, तो आपको बहुत ही आसान सा उपाय करना है नवरात्रि की दिव्य रात्रि में। ये भी उपाय आपको सूर्यास्त के बाद करना है। अगर आपके घर में धन की कमी है तो आपको एक प्लेट लेना है, उसके ऊपर आपको एक दीपक रखना है, खाली दीपक रखना है और उस दीपक के अंदर आपको कपूर डालना है, बहुत ध्यान से समझना। और साथ में लेना है पांच लौंग, साबुत फूल वाली लौंग लेना और पांचों लौंग आपको दीपक के अंदर, कपूर के अंदर आपको डाल देनी है, ठीक है। साथ में लेना है तीन हरी इलायची। हरी इलायची माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय है और लौंग जो है वो माँ दुर्गा को बहुत प्रिय है, तो लौंग भी डाल दिया आपने और तीन इलायची आपको डालनी है। अब आपको आपके घर के मुख्य द्वार के वहाँ पर आ जाना है। आपके घर का मुख्य द्वार आपको खोलना है। आपको क्या करना है, इसे प्रज्वलित करना है और आपको बोलना है ओम एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे। इस मंत्र का आपको जाप करना है और आप आपके घर में प्रवेश करेंगे और पूरे घर में आपको इसको ले करके घूम जाना है। हर एक कमरे में आपको जाना है, ध्यान रखना अशुद्ध स्थानों पर आपको नहीं जाना है। पूरे घर में घूम जाना है, ऊपर नीचे जहाँ कहीं भी पूरे घर में आपको घूमना है और ओम एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे इस मंत्र का जाप करना है। ध्यान रखें, इस उपाय को करने से आपके घर में धन की वृद्धि होती है, धन के नए नए स्रोत खुलते हैं, व्यापार अच्छे चलता है, नौकरी अच्छी चलती है, नौकरी में बढ़ोतरी मिलती है। तो बहुत आसान सा उपाय है यदि आप चाहते हैं कि आपके घर में धन का आगमन हो। ये उपाय अगर आप नवरात्रि के शुक्रवार के दिन करते हैं तो सर्वाधिक लाभकारी ये उपाय होता है। तो आप ये उपाय नवरात्रि के शुक्रवार के दिन कर सकते हैं, नहीं तो आप नवरात्रि में किसी भी दिन इस उपाय को कर सकते हैं। बहुत ही आसान सा उपाय है।
देखिए अब अंतिम उपाय, पांचवा उपाय। देखिए ये जो उपाय है आपको करना है नवरात्रि के शनिवार के दिन। ये उपाय करना है मात्र एक लौंग से, ठीक है। आपको क्या करना है, शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष के वहां पर जाना है रात्रि में नौ बजकर पंद्रह मिनट पर, और एक दीपक लेकर के जाना है, लंबी बाती का दीपक लेकर के जाना, क्योंकि ये आप उपाय कर रहे हैं धन वृद्धि के लिए। देखिए आप कई लोग बोलेंगे कि पीपल के वृक्ष में तो गोल बाती का दीपक लगता है। देखिए आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है, यदि आप भगवान विष्णु के निमित्त अगर आप दीपक लगाते हैं तो गोल बाती का दीपक का उपयोग आप कर, आपको करना चाहिए। और यहाँ पर हम देवी लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए दीपक लगा रहे हैं, तो आपको लंबी बाती का ही उपयोग करना है। ध्यान रखें, एक दीपक तैयार करें जिसके अंदर घी भरें, लंबी बाती लाल कलर की मोली की आपको बाती लगानी है। और अब आपको क्या करना है, एक लौंग लेना है और ये जो दीपक है आपको उत्तरमुखी आपको दीपक लगाना है पीपल के वृक्ष के वहां पर। शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष में साक्षात भगवान विष्णु माता लक्ष्मी का वास होता है और इस लौंग को आपको ओम महालक्ष्मी का ग्यारह बार जाप करके इस लौंग को आपको दीपक के अंदर डाल देना है। बस इतना सा उपाय करना है नवरात्रि के शनिवार की रात्रि पर। अगर आपके जीवन में जो भी आर्थिक समस्या है वो आपको दूर करने की प्रार्थना करनी है माता लक्ष्मी से और ये सुंदर सा उपाय करना है। देखिए आज के इस वीडियो में हमने आपको पांच लौंग के महा उपाय जो कि आपको नवरात्रि के दिनों में करना है, जो भी आपको उपाय अच्छा लगे, जो भी आप उपाय कर सकें, आपकी समस्या के अनुसार लगे, वो उपाय आप कर लेना। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।